हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। बनाने में एकदम आसान है और खाने में एकदम टेस्टी है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो ये हमने एक बाउल ले लिया है। तो बाउल में हम डाल रहेंगे एक कप गेहूँ का आटा। तो आप चाहें तो इसे नाश्ते को पूरा मैदा से बना सकते हैं। हम एक चम्मच मैदा इसमें मिक्स कर रहे हैं। तो उसके बाद हम नमक डालेंगे इसमें थोड़ा सा। तो नमक थोड़ा ही डालेंगे अभी। उसके बाद हम थोड़ा सा अजवाइन डाल लेंगे और थोड़ा सा हम तेल डाल रहे हैं। तो दो चम्मच तेल हम इसमें डाल रहे हैं। रिफाइंड है ये, सरसों का तेल मत डालिएगा, बाकी कोई सा भी तेल हो आप डाल सकते हैं। थोड़ा धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके, ताकि नमक और जो हमने तेल डाला है तो वो अच्छे से आटे में मिक्स हो जाए। तो ऐसे मसलते हुए उंगलियों से और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही जल्दी बन जाता है ये नाश्ता और कोई भी झंझट नहीं है इसे बनाने में। तो उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और एक डो बना लेंगे। तो डो हम जैसे पूरी का बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही डो बनाएँगे, ज़्यादा गीला भी नहीं करेंगे और ज़्यादा हार्ड भी नहीं रखेंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया सा डो बन के तैयार हो गया है। तो इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देते हैं और आगे की तैयारी करेंगे। तो एक बाउल ले लिया हमने। उसके बाद दो आलू को हमने ग्रेट कर लिया था, तो ये उबले हुए आलू हैं, तो इनको हमने कद्दूकस कर लिया था बारीक वाले कद्दूकस से। उसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेंगे। तो नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। तो ध्यान रखिएगा कि नमक हमने आटे में भी डाला था। आधी चम्मच हम लाल मिर्ची पाउडर डाल लेंगे और आधी चम्मच चाट मसाला डाल लेंगे। आधी चम्मच हम, आधी चम्मच से थोड़ी कम है, गरम मसाला डाल लेंगे। दो हरी मिर्ची डाल देंगे कट करके। तो मसाले आप जो भी पसंद करते हो वो आप डाल दीजिएगा। और उसके बाद आधे नींबू का रस हम डाल देते हैं, तो बहुत ही चटपटा सा स्टफिंग बनके तैयार हो जाएगा। तो उसके बाद धनिया की पत्तियाँ थोड़ा डाल देंगे कट करके और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके, ताकि आलू में अच्छे से मसाला मिक्स हो जाए। तो ऐसे ही मसलते हुए बढ़िया से करके चम्मच से और इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये बढ़िया से हमने मिक्स कर दिया है इसको। तो इसे हम साइड में रख लेंगे और जो डो हमने रखा था उसे ले लेते हैं। तो डो को हम थोड़ा सा हाथों से थोड़ा और मसल लेंगे, एकदम सॉफ्ट सा बना लेंगे। तो ऐसे ही करते हुए और ये बढ़िया सा डो बन गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी दो लोई बना लेंगे। तो ज़्यादा मोटी भी नहीं है और ज़्यादा पतली भी नहीं है। तो ये दो लोई बना के हमने तैयार कर दी है। उसके बाद हम चकला ले लेंगे और थोड़ा सा सूखा मैदा इसमें डाल रहे हैं, ऐसे फैलाते हुए, ताकि हमारा जो ये है लोई है ये इसमें चिपके ना। तो इसको पूरे पे ऐसे दबाते हुए और पूरे पे लगा लेंगे। उसके बाद इसे बेल लेंगे। तो इसको ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे हम, थोड़ा पतला ही रखेंगे। तो रोटी से भी थोड़ा पतला बेल लेंगे इसको। तो ऐसे करके बेल के और हमने तैयार कर दिया इसको। ये तो रोटी से भी पतला ही बेला है। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक चाकू ले लेंगे और इसको कट कर लेंगे साइड साइड के चारों किनारों को। तो ऐसे करके और चारों किनारियों को हमने कट कर लिया है। तो इनको रख देंगे, जो दूसरी वाली लोई है तो उसी में हम इसको बना लेंगे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई थी उसको हम इस रख लेंगे। तो ऐसे करके, और आप चाहे तो इसे हाथ से बढ़िया सी करके बराबर फैला सकते हैं। ऐसे करके चम्मच से फैला रहे हैं हम। तो इसीलिए हमें आलू को कद्दूकस ही करना है, क्योंकि इसमें कोई गुठली ना रहे, इसलिए आलू अच्छे से कद्दूकस रहेंगे तो ये अच्छे से लग जाएगा इसमें। तो ये आप देख पूरे पे लगा के तैयार कर दिया है। उसके बाद चाकू ले लेंगे और इसको कट कर लेंगे ऐसे करके। तो ऐसे ही हम पूरे को कट कर लेते हैं। तो चार पीस निकल गए हैं इसमें। तो ये पूरा कट कर लिया है। उसके बाद क्या करेंगे, एक साइड से उठा लेंगे और इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे धीरे से। तो ऐसे करके और इसको ये आप देखिए कितना बढ़िया सा बन गया है। तो ऐसे दबाते हुए और बस ऐसे ही इसको रहने देंगे हम। तो हल्का सा इसे ऐसे कर देंगे तो ये अच्छे से चिपक जाएगा। तो ये बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो दूसरा भी ऐसे ही एक और दिखा देते हैं बना के। तो ऐसे ही करके फोल्ड करेंगे और एकदम आसान है बनाना। तो ऐसे ही थोड़ा सा लगा लें, कर लेंगे इसको। और ये आप देखिए फटाफट बन के तैयार हो गया हमारा सारा ही नाश्ता। तो चलिए एक छोटी सी तैयारी और कर लेते हैं। तो ये हम बाउल में दो चम्मच मैदा ले रहे हैं। आप चाहें तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। और दो चम्मच मैदा लेके इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे एक चुटकी।
थोड़ा सा हम इसमें चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं, आधी चम्मच, आधी छोटी चम्मच। उसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से और फिर हम थोड़ी थोड़ी पानी डाल के और एक पतला सा घोल बना लेंगे इसका, लेकिन पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे। थोड़ा सा हम ये गुठलियों को पहले ख़त्म कर लेंगे ऐसे करके, नहीं तो ये अगर एकदम से पानी डालेंगे तो सारी गुठलियाँ रह जाएंगी। तो ये आप देखिए पतला सा घोल बन के तैयार हो गया है। उसके बाद हम एक एक पीस ले लेंगे और इसमें इसमें डुबो देंगे और ऐसे करके थोड़ा सा इसके ऊपर डाल के और साइड साइड से जहाँ से आलू है वहाँ से अच्छे से कोटिंग करके और उसके बाद चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने तेल गरम करने रख दिया था, तो थोड़ा थोड़ा करके एक एक करके और जितने भी इसमें आएंगे उतने हम डाल लेते हैं। तो गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे, ज़्यादा हाई नहीं करेंगे क्योंकि ये थोड़ी मोटी हैं तो इनको धीरे धीरे सीखने देंगे जैसे हम समोसे को सेकते हैं, और बिल्कुल अंदर तक एकदम करारी हो जाएंगे। तो ऐसे ही करके एक एक करके डाल के, और अभी बिल्कुल भी इसे छेड़ेंगे नहीं, थोड़ी देर बनने के बाद ही हम इसे छेड़ेंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया सा कलर आने लग गया है। तो अब हम इसे पलट लेंगे सबको ही। तो ऐसे करके और सबको पलट लेते हैं। तो कितनी करारी सी बनने लग गई हैं। तो अभी इन्हें दो चार बार पलटेंगे तो एकदम बढ़िया सी करारी सी बन जाएंगी। बिल्कुल अंदर तक, अंदर की जो लेयर है वो भी अच्छे से करारी बन जाएगी। तो ऐसे ही उलट पलट करके और मीडियम मीडियम टू लो पे रखेंगे और बढ़िया सा बनने देंगे इनको। तो ये आप देखिए कितने करारे से बन गए हैं। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो अब हम साइड में रोक लेंगे थोड़ा सा, जो भी तेल होगा तो वो कढ़ाई में चला जाएगा। तो ऐसे ही करके और सबको हम निकाल लेते हैं। तो कितने टेस्टी लग रहे हैं देखने में। तो ये आप देखिए पूरा ही नाश्ता बनके हमारा तैयार हो गया। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा और आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं तो वो ज़रूर बताइएगा। और आप इसे सॉस या चटनी या ऐसे ही भी खाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेंगे, बिल्कुल समोसे के जैसे लिए। तो एक बार बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you.